एक लड़ के अपने बॉस के बेटे से ही अफेर करते हैं उन दोनों ने मिलकर बॉस को फ़साने का प्लान बनाया पर सारी चीज़े जिस तरीके से सिंपल लग रही थी वो ऐसे सिंपल थी नहीं इसके बीचे बहुत सारे राज दफन थे अगर आपको वीडियो चलागता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू करतीजेगा इसके ट्विस्ट के लिए इस वीडियो को अन्टक जरूर देखिए बिनाक्सिदेरी के एक्स्पलेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारी मेन क्यारेटर लॉरेन को देख सकते है एक बड़ी सी कमपनी में एनलिस्ट थी अलग-अलग कमपनी किस कंडिशन में कमपनी इसके स्टॉक इन सारी चीजों के बारे में उसे बहुत सारा नॉलिज था आज राद भी अपने ब्रोकर के साथ वो काम करने वाली थी एक कमपनी को लॉस होने वाला है इसके बारे में वो डिस्कस करती है राद में उसे कमपनी देने के लिए आज उसके साथ कोई था उसके साथ वो इंटिमेट हो जाती है पर सुबह होती है उसे उसने घर से निकाल दिया क्योंकि उसे काम पर जाना था काम पर जाने से पहले लॉरेन मैंनी से मिली मैंने उसके फादर के फ्रेंड थे वो पहले पुलीस में थे पर करप्शन की वज़े से उनने निकाल दिया है पर आज कल वो डिरिक्टू का वर्क करते हैं लॉरेन ने उन्हें कुछ लोगों का पीछा करने का काम दिया था एक्चुल में लॉरेन की कमपनी जिस कमपनी के साथ आज डील करने वाली है उन्हीं पर लॉरेन नज़र रख रही थी इस मीटिंग में लॉरेन ने अपने बॉस के सामने एक प्रोपोजर रखा जो करना उसे अलाउड नहीं था एक स्पेसिव एक कमपनी के बारे में बात करते हैं वो कहती है आपको जल से जल उस कमपनी से बहुत सारे पैसे निकाल लेने चाहिए इस बात पर उसके बहुत सिर्फ उसका मजाग उड़ाते है उन्हें लग रहा था कि यह बहुत ही घटी आड़वाईस है बहुत के जाने के बाद लॉरेन का मैनेजर से बात करता है कहता है तो इन प्रोपोजल देने के लिए किसने खा था उसने कुष्य में उसे फायर कर दिया लॉरेन का डे खराब था तो डार्कली रात में बार में आई उसे एक आदमी अप्रोच कर रहा था वो पहले तो उसे उतना जादा भाव नहीं देती पर लॉरेन ने बॉस के बेटे को मीटिंग में देखा हुआ था वही बेटा आज बार में किसी और के साथ आया हुआ है लॉरेन को ज़रा अकिला लगता है तो इस वज़े सो इससे हो बात करने लगे उस आदमी ने लॉरेन के लिए ड्रिंग्स बाई किया पर जब लॉरेन वाश रूम जाती है तो उसके ड्रिंग में कुछ मिला देता है ये बेहुशी का ड्रग था लॉरेन की तबियत बहुत ही खराब होगी वो आदमी उसे अपनी गाड़ी के पास ले कर जाता है और जबरदसी उसके साथ इंटिमेट होने वाला था पर तभी बॉस का बेटा भाँ पहुश गया इसका नाम में कली है कली ने उस आदमी को बहुत मारा और लॉरेन को उसके घर पर सेफ लिए पहुचा देता है लॉरेन का खैल रगने के लिए और रात बर उसके साथ ही रुका लॉरेन को जो भोश है तो पूशती है तुम यहाँ क्या कर रहे हो कली कहता है कि तुम्हें पता है कि उस आदमी ने तुम्हारे साथ किया क्या था लॉरेन कहती कि हाँ मैं वैसे भी ड्रंग नहीं होती लॉरेन ने गले को उसके लिए कोक लाने के लिखा लॉरेन कहती है क्या तुम मेरा पीछा कर रहे हो हर जगा पर मैं तुम्हें देख रही हूँ लॉरेन को इस पर गुस्सा आता है उसने उसकी हेल्प की थी हो गहता है तुम्हें मुझे thank you कहना चाहिए था वो गुशे मैं आसे जा रहा था पर Lauren ने उसे रोक लिया वो बुच्छती कि तुम रात में घर क्यों नहीं गए हो गहता है मैं तुम्हारा खैल लगना चाहता था अगर मेरी जगा कोई और होता तो यही करता कल की मीटिंग में Lauren और Clay यह दोनों एक दूसरे से बहुत अट्रेक्टिर थे Lauren उसके पास आती है और फिर यह दोनों intimate हो जाते है Lauren उसे पुछती कि कल रात तुम किसके साथ तुम किसके साथ थे Clay ने का कि वो सिर्फ मेरी फ्रेंड थी यह दोनों intimate होए और फिर Lauren को call आता है जैसा उसे लगा था कि company डूबने वाली है वैसा ही हुआ है उसे बॉस ने अपने office में बुलाया Lauren ने जो कहा था वो सही था और इसका manager गलत इस बात पर बॉस गुसा होकर manager को यह fire कर देता है Lauren गुस का job और एक promotion भी मिल चुका था यह सब देखकर clay भी impressed था बाद में दोनों एक दुसरे के साथ time spent कर रहे थे clay ने कहा कि मेरे बास घर पर glass का बहुत ही अच्छा collection है अभर तुम चाहो तो मैं कभी तुमें दिखा सकता हो Lauren कहती कि चलो अभी चलते इग्लास का collection बहुत ही beautiful था clay गहता है मुझे बहुत पसंद है क्योंकि हमने as a investment नहीं लिया इसकी beauty enjoy करने के लिए हमने buy किया है Lauren यही पर clay को किस करने लगती है clay ने का मेरे फादर कभी भी आ सकते है पर फिर भी ओ नहीं मानी यह दोनों फिर यही पर intimate हो गए जब Lauren इस घर से जा रही थी तो अभी अभी जिस manager को fire किया उस पर नज़र एक रहा था उसे लग रहा था कि Lauren कुछ ना कुछ तो plan कर रही है आज जब Lauren काम पर है तुसे लगता है कि उसे एक बड़ा सा account handle करने के लिए मिलेगा पर वैसा कुछ भी नहीं होता वो सिर्फ एक woman है तो इस वज़े से उसे account नहीं दिया जाता इस बात पर वो बहुत जादा गुसा हो गई थी अब इसके बात थोड़ी दिन गुजर चुके लॉरेन और कले की relationship जरा आगे बढ़ शुकी थी कले लॉरेन को जिस तरीकी से देख रहा था ये देखकर लॉरेन कहती है जो तुमें कहना है ये प्लीज मत कहो कले उसे I love you बोलने वाला था लॉरेन कहती है मेरे पहले भी शादी हुई थी वो मुझे छोड़ कर चला गया वो फिर इसे हट नहीं होना चाती कले लॉरेन को एक बहुत ही कीमती glass का showcase gift देता है वो कहता है मेरे फादर सिर्फ इसे as a asset देखते है पर मैं इसमें beauty देखता हूँ लॉरेन उसके लिए बहुत important है उसने कहा कि मेरे फादर ने एक नई branch open किये वहाँ पर मुझे अच्छा सा job मिल सकता है अब जब तुम मेरे साथ हो तुम मेरे future के बारे में मैं सोच रहा हो मैं तुमें छोड़ कर कही भी नहीं जाना चाता अगर तुम मेरा साथ हो तुमेरे फादर के सारे पैसे मेरे हो सकते है इस सब के बारे में लॉरेन ने सोच लिया अहली दिन लॉरेन के एक meeting होती है जिसमें उसके company एक बहुत बड़ी deal करने वाली थी इसके बारे में लॉरेन ने सोचा और clay से हो बात करती है कह दिये अगर तुम जाओ तो सारे पैसे हमारे हो सकते है clay कहता है कि मैं सिर्फ मज़ा कर रहा था अब भी मेरे पास पैसे है हम अगर जाए तो कहीं भी जा सकते है लॉरेन ने कहा कि पैसे ना होना ये क्या होता है मुझे पता है वो फिर से गरीब नहीं बनना चाहती इस वज़े से यह वैसे उसके लिए बहुत ही important थे वो फिर एक लेके फादर से पैसे किस तरीके से चुराने है इसका वो plan बनाती है उसने जाकर मैंने को hire किया मैंने उसके लिए वरीड था तो कुछ भी गलत ना करे लॉरेन कहें दिये यह full proof plan है इसमें कोई भी गलती नहीं हो सकती यह plan समझाते हैं लॉरेन ने कहा कि तुमारी company एक बड़ी company को buy करने वाली है यह buy करते वक्त इस deal पर मैं ही नज़र रखने वाली हूँ जब हमारी company पैसे transfer करने वाली होगी तुम बैंक का name change कर दूँगी अलग बैंक में सारे पैसे चले जाएंगे जहाँ पर हमारा account होगा इतने सारे पैसे चुराने के बाद इन्हें एक नई identity लगेगी तो यही बनवाने के लिए एक लड़की के पास हो गया जो hacker थी और यह identity वेगरा बदल सकती थी इसके लिए उसने बहुत सारे पैसे लिए पर फिर भी Lauren इसके लिए मान जाती है Nixon में हम देखते है कि Lauren के घर में एक्स manager आया हुआ था Lauren के घर से उसके सारे fingerprint से लेता है Lauren अपने broker के पास के अपनी company के सामने की building में बैक में जाकर एक fake account भी उसने निकाल लिया बोस पर दूर से नज़र रखते हैं उसके सारे password उन्होंने निकाल लिये और सारे पैसे और ट्रांसपर कर लेते हैं आज ये दोनों बहुत ही खुश थे तो directly intimate हो गए previous scene में हमने देखा था कि जिस लड़की ने लॉरेन के लिए एक fake identity बनाई हुई थी उसके पास ex manager गया वो directly उसे मार देता है movie के वस में लॉरेन को एक आदमी ने जबरदस्ती की थी उसी आदमी को ex manager Clay के घर में लेकर आता है वहाँ पर उसने उसे मार दिया फिर gas on करकर वहाँ से चला जाता है जाते जाते उसने घर में ब्लास्ट कर दिया था इससे अब सबको लगने वाला था कि Clay की डेत हो गए actual में ex manager Clay के लिए काम कर रहा था सारे काम हो जाने के बाद यह उसके पास आया पर Clay उसे ही मार डालता है राद में जब मैनी अकेला था तो उसके पास भी Clay गया उसका भी उसने मर्डर कर दिया सारे पेसे हमेशा से Clay अपने लिए पाना चाहता था उसने लॉरेन के साथ जो भी किया यह manager के साथ मिलकर पहले से उसका सारा plan था लॉरेन राद में उन्हें fake identity लेने के लिए गी पर वहाँ पर उस लड़की का murder पाती है उसे फिर पुलिस का call आया कि मैनी की death हो चुकी है यह निए उस सुनने के बाद लॉरेन बहुत ही ज़्यादा डिस्टब हो गई थी Clay उसके साथ था तो उससे सारा देता है सुबा होने पर लॉरेन को Clay पर शक आ गया था उस निकास से अपने आपको कट किया और अपना खुन अपार्मेंट में डाल देती है उसने फिर Clay को एक होटल में छोड़ दिया जहाँ पर वो शाम तक रुखने वाला है उसके बाद एरपोर्ट जाकर अलग कंट्री में चला जाएगा अब लॉरेन को Clay को अपने अकाउंट के पासवर्ट लेने थे लॉरेन ने अब तक अपना जो भी प्लान बनाया था ये सारा एक स्ट्रीट के कौन आर्टिस को देख करे उसी को उसने अप्रोच किया एक कौन आर्टिस कार्श को प्ले करकर अलग-अलग ट्रिक से लोगों को कौन करता था लॉरेन उससे जाकर बात करते है कहती है मेरे बास तुमारे लेक बड़ा जौब है उसने Clay को उससे दिखाया कहती है इससे तुमें पासवर्ट चुराना है उस पर दिन भर तुम नजर रखना तुमें इसके बदले में बहुत बड़ा reward मिलेगा तुम कभी भी imagine में नहीं कर सकते हैं इसके बाद लॉरेन अपने office में कई पर वहावर उसका पुलिस वेट कर रहे थे पुलिस उसे कहते है manning, clay और तुमारा ex-manager ये सारे dead है इन सारी की dead में सिर्फ तुम ही common हो लॉरेन इस पर चीर जाती है और पुलिस को कुछ भी नहीं बताती पुलिस ने notice किया कि लॉरेन की आग सुजी हुई थी एनी चान लॉरेन ने खुद जान बुश कर बनाया हुआ था लॉरेन का बॉस उसे पुशता है कि अब तक deal complete नहीं हुए लॉरेन कहती है आज शाम तक पूरी deal complete हो जाएगी थोड़ी दर में कौन आर्टिस ने clay से पासवर चुरा लिया था और लॉरेन से मिलने के लिए आया उसके साथ बहाना बना अगर ओफिस से चली जाती है बॉस को पता चला कि लॉरेन ने सारे पैसे निकाल लिया है उसे रोकनी की कोशिश करता है पर रोक नहीं बाता कौन आर्टिस ने का कि मुझे पता है कि उस अकाउंट में कितने पैसे है मुझे इसमें से कितने मिलेंगे लॉरेन गैती कि 50% वो भी ये देखकर खुश हो गया था ये दोनों मिल कर फिरिस कंट्री से बाहर चले गए लॉरेन ने पुलिस को कॉल किया और कहा कि कले अभी भी जिन्दा है उसने का कि आज शाम वो एरपोर्ट पर आपको मिल सकता है लॉरेन नाटक करती कहती है मुझे धमका रहा था मेरी जान भी खत्रे में है पुलिस कहती है कि हमारे पास आजाओ हम तुम प्रोटेक करेंगे पर लॉरेन ने का पहले तुम कले को ढूंट उसके बाद मैं खुद आ जाओंगी पुलिस ने फिर शाम में कले को पकड़ लिया वो लॉरेन को भी ढूंटने की कोशिश करते है तो उसके अपार्मेंट में उसका खून पाते है लॉरेन अपनी गाड़ी भी पीचे छोड़ कर गई थी पुलिस को इसमें कले की डियने में विक्रा मिलते है वो इस सब से अजुम करते है कि कले ने लॉरेन को मार दिया कले इस सब में बहुती बुरी तरीखे से फच चुका था लॉरेन के पास कले के अकाउंट के पासवर्ड आ चुके थे तो डारेकली सारे पैसे वो अपने अकाउंट में ट्रांसफर कर लेती है वो एक अलग कंट्री में जाकर सेटल हो कही थी उसने तो कले पर बिलीव किया था पर कले दोके बाज निकला तो उसे वो बदला ले लेती है इसी के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा यह बहुत सारे मूवी लेकर आते रहते हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमुई के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये